नमस्कार दोस्तों, अमेरिका की पार्लियामेंट जिसको यूएस कांग्रेस कहा जाता है, वहाँ पर एक टेररिज्म से रिलेटेड रिपोर्ट को सबमिट किया गया है। जैसे आपने देखा होगा हमारे देश के अंदर लोकसभा राज्यसभा के अंदर समय-समय पर कोई ना कोई रिपोर्ट आता रहता है, वैसे ही वहां की हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स और जो सेनेट है अपर हाउस, वहां पर यह रिपोर्ट सबमिट किया गया और क्लियरली बताया गया है कि Pakistan के जमीन से 12 टेरर आउटफिट जो है वो वर्क कर रहे हैं। अब भारत के लिए क्या खास है इसमें? भारत के लिए इंपॉर्टेंट यह है कि 5 इसमें से ऐसे टेररिस्ट आउटफिट हैं जो कि डायरेक्टली भारत सेंट्रिक हैं, इंडियन सेंट्रिक है। भा-, जो कश्मीर का मुद्दा है, भारत के अंदर टेररिज्म फैलाना हुआ, उसको लेकर ये लोग काम कर रहे हैं। ये आप देख पाओगे Pakistan home to 12 foreign terrorist outfit US congressional report. तो इसके बारे में हम डिटेल से समझेंगे कि ये रिपोर्ट है क्या, क्यों आया, इससे यूएस कांग्रेस क्या कर सकता है, Pakistan के ऊपर क्या इंपैक्ट आएगा और ओवरऑल यहां पर भारत के पर्सपेक्टिव से कौन से ऐसे टेररिस्ट आउटफिट की हम बात कर रहे हैं, वो सब कुछ मैं आपको बताऊंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले अगर आप यूपीएससी या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो सिंपली आपको हमारे ऐप को डाउनलोड करना है या फिर StudyIQ dot com पर जा सकते हैं। जितने भी कोर्सेज हैं आपको वहां पर काफी कम दाम पर मिल जाएगा। चलिए सबसे पहले हम देखेंगे कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है यहां पर, हम क्यों इसकी चर्चा कर रहे हैं। बेसिकली क्या है कि ये कांग्रेशनल रिपोर्ट है। मैं पहले आपको ये बता दूं कि ये जो रिपोर्ट है ये यूएस कांग्रेस की, मतलब वहां की जो पार्लियामेंट है, अभी के लिए ये ऑफिशियल रिपोर्ट नहीं है। बेसिकली क्या होता है कि जो इंडिपेंडेंट एक्सपर्ट्स वगैरह होते हैं वो कुछ इस तरह के रिपोर्ट प्रिपेयर करते हैं और वो यूएस कांग्रेस को सौंपते हैं। अब यूएस कांग्रेस क्या होगा, उसको देखेगी, जांच करेगी, फर्दर उसके खिलाफ क्या एक्शन लेना है, मतलब कि जो भी कानून वगैरह बनाना है यूएस कांग्रेस के द्वारा जो देखा जाता है उसमें इस चीज को कंसिडर किया जाएगा कि Pakistan के अंदर ये ये चीजें हो रही हैं। तो ये काफी इंपॉर्टेंट इंप्लीकेशंस हो सकता है Pakistan के लिए। और इस रिपोर्ट का नाम है, आप यहां पर देख सकते हो, terrorist and other militant groups in Pakistan. ये रिपोर्ट ही एग्जैक्टली Pakistan बेस्ड आप कह सकते हो उसके पर्सपेक्टिव से बनाया गया है। और इसके अंदर जो सबसे खास इंपॉर्टेंट चीज बताई गई है कि 12 ग्रुप्स ऐसे हैं जिसको foreign terrorist outfit FTO बोला जाता है। 12 ऐसे टेररिस्ट आउटफिट हैं जिनको foreign terrorist organisations के तौर पर घोषित किया गया है यूएस के द्वारा, और वो सभी Pakistan के जमीन से ऑपरेट कर रहे हैं। यूएस ऑफिशियल्स ने आइडेंटिफाई किया है कि इन सभी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस ने जगह-जगह पर अटैक करने की कोशिश की है और कुछ तो ऐसे हैं जो कि 1980 से ऑपरेट करते आ रहे हैं। आप सोच के देख सकते हो कि किसी देश के अंदर 1980 से कोई टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन ऑपरेट कर रहा हो और अभी तक उसको खत्म नहीं किया गया वहां से, तो ये काफी कंसर्न वाली बात है। तो यहां पर इस रिपोर्ट के बारे में अगर हम फर्दर देखें, ये जो रिपोर्ट रिलीज की गई है ये कब किया गया था, आपको याद होगा अभी प्राइम मिनिस्टर मोदी गए थे वहां पर और क्वाड का समिट हुआ था व्हाइट हाउस में, जहां पर चार देश के प्रतिनिधि मिले थे। तो ये जो क्वाड समिट था उसके एक दिन जस्ट पहले ये जो रिपोर्ट है उसको सबमिट किया गया था और अब जाकर इसके बारे में कुछ ना कुछ खबर आपको देखने को मिलेगी। अब देखिए इस रिपोर्ट के अंदर बेसिकली ये कहा गया है कि इसको पांच कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हैं, मतलब कि जो जो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो कौन से चीज से रिलेटेड हैं उसको पांच कैटेगरी में आप कर पाओगे डिवाइड। सबसे पहला है ग्लोबली ओरिएंटेड, मतलब कि वो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस जो ग्लोबली आतंकवाद को फैलाना चाहते हैं। दूसरा है अफगानिस्तान ओरिएंटेड, जो अफगानिस्तान के ऊपर आतंकवाद फैलाते हैं। आपको याद होगा जब हामिद करजाई और या फिर उसके बाद अशरफ गानी आप, आपके अफगानिस्तान के हेड बने, तो उस समय उनके द्वारा डायरेक्टली इल्जाम लगाया जाता था कि Pakistan की तरफ से यहां पर टेररिज्म फैलाया जा रहा है। तो अफगानिस्तान ओरिएंटेड कुछ आपको टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन देखने को मिलेंगे। तीसरा है इंडिया एंड कश्मीर ओरिएंटेड, जो स्पेसिफिक फोकस भारत और कश्मीर के ऊपर करते हैं। फिर है डोमेस्टिकली। अब देखिए Pakistan के साथ प्रॉब्लम भी यही है कि यहां पर अगर टेररिज्म फैलता है, बढ़ावा दिया जाता है, तो ऐसा तो है नहीं कि वो सिर्फ बाकी रीजन्स में आतंकवाद करेंगे, Pakistan में भी होता है और Pakistan भी खुद परेशान है इससे, लेकिन फिर भी आपको देखने को मिलेगा उसको बढ़ावा दिया जाता है। तो डोमेस्टिकली ओरिएंटेड भी ऐसे हैं। फिर पांचवा है वो आपका सेक्रेटेरियन, कहने का मतलब है एंटी शियाइट, जो शिया के खिलाफ यहां पर लड़ते हैं वो भी आपको टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस देखने को मिलेंगे। अब यहां पर अगर हम टेररिस्ट आउटफिट की बात करें भारत के पर्सपेक्टिव से, क्योंकि हमारे लिए वही इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो उसकी मैं आपको पहले बता देता हूं। वो एक है आपका लश्कर ए तैयबा, अक्सर आप नाम सुनते होंगे। 1980s में इसको बनाया गया था और 2001 में इसको foreign terrorist organisation declare कर दिया गया था बाय यूएस। और इनफैक्ट जो सबसे बड़ा अटैक है भारत के पर्सपेक्टिव से, आपको याद होगा मुंबई टेरर अटैक 2008 में हुआ था, वो इसके लिए रिस्पॉन्सिबल था। और भी कई सारे हाई प्रोफाइल अटैक्स इसके द्वारा किया गया है। फिर दूसरा है आपका जैश ए मोहम्मद। जैश ए मोहम्मद को बनाया गया था 2000 में और ये बनाया गया था कश्मीरी मिलिटेंट लीडर मसूद अजहर के द्वारा, और 2001 में ही इसको foreign terrorist organisation declare कर दिया गया था। क्यों? क्योंकि आपको याद होगा पार्लियामेंट के ऊपर अटैक हुआ था 2001 में, जिसमें ये जो जैश ए मोहम्मद है वो भी शामिल था और साथ ही साथ ये जो एलईटी है लश्कर ए ताइबा वो भी शामिल था, और इन्होंने यूनाइटेड स्टेट्स के ऊपर भी ओपनली डिक्लेयर कर दिया है वॉर को। तीसरा है आपका हरकत उल जिहाद इस्लामी। 1980 में बनाया जाता है अफगानिस्तान में। बेसिकली ये जो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है जब ये बनाया गया था ये सोवियत आर्मी के खिलाफ बनाया गया था, उससे लड़ने के लिए बनाया गया था, और फाइनली 2010 में इसको foreign terrorist organisation का दर्जा दिया जाता है। 1989 के बाद बेसिकली जब सोवियत चला जाता है वहां से अफगानिस्तान से, तो उसके बाद इसका जो पूरा एफर्ट है वो इंडिया सेंट्रिक हो जाता है, वो भारत के खिलाफ लड़ना स्टार्ट कर देता है। और आज के डेट में अगर आप देखोगे तो इसका प्रेजेंस आपको अफगानिस्तान, Pakistan, बांग्लादेश, भारत, इन सभी जगह पर देखने को मिलेगा। और इसका मेन जो मकसद है वो ये है कि कश्मीर को Pakistan के साथ मिला दिया जाए। तो ये सारी चीजें यहां पर देखने को मिलती हैं। इसके अलावा एचयूएम एक और टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है जिसको अगर आप देखिए तो 1997 से जो है ऑपरेट किया जा रहा है और Pakistan ऑक्यूपाइड कश्मीर में ज्यादातर ये देखने को मिलता है। फिर है आपका हिजबुल मुजाहिदीन, अक्सर आप सुनते होंगे 1989 में यहां पर इसको बनाया गया था और इसका भी अगेन मेन काम है कि यहां पर जो टेररिज्म है उसको लगातार फैलाया जाए। 2017 में इसको foreign terrorist organisation declare कर दिया गया था। It is one of the largest and oldest militant group operating in Jammu and Kashmir. इसके अलावा अगेन आपने अलकायदा के बारे में सुना होगा, तो अगेन ये भी आपका जो फेडरली एडमिनिस्टर्ड ट्राइबल एरियाज हो गए Pakistan के अंदर, कराची हो गया, अफगानिस्तान से, ये सब जगह से जो अलकायदा है वो आपका ऑपरेट करता है। तो ये तो भारत के सेंट्रिक्स के पर्सपेक्टिव से हो गया। अगर हम बाकी भी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस की बात करें तो यहाँ पर सभी के नाम आप देख सकते हो, ए क्यू आई एस हो गया। इस इनफैक्ट आपको याद होगा अभी रिसेंटली जो इस्लामिक स्टेट खोरासन, ये आपने सुना होगा, जो कि काबुल एयरपोर्ट पर अटैक किया था, ये भी इसका नाम है इसके अंदर। तो ये टोटल मिलाकर 12 आपको टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन मिलेंगे जो कि इस रिपोर्ट के अंदर बताया गया। अब इससे ज्यादा और भी हो सकते हैं, लेकिन जिनको foreign terrorist organisation declare किया गया है वही इस रिपोर्ट के अंदर बताया गया है। फिर यहां पर बात आती है इस रिपोर्ट के अंदर सेफ हेवन के बारे में, किस तरह से यहां पर जो सेफ हेवन है वो प्रोवाइड किया जाता है Pakistan के द्वारा। तो यहां पर देख सकते हो कि 2019 में जो यूएस की स्टेट डिपार्टमेंट है, फॉरेन मिनिस्ट्री है, उनके द्वारा खुद बोला गया था कि Pakistan जो है it has continued to serve as a safe haven. जिन भी टेररिस्ट को यहां पर पनाह लेनी होती है वो Pakistan चला जाता है। सबसे बड़ा एग्जाम्पल आपको याद होगा ओसामा बिन लादेन। और इनफैक्ट ये इसके बारे में तो आपको पता ही है, भारत पाक, भारत हो गया, अफगानिस्तान हो गया, खुद यूएस हो गया, सभी ने बोला है कि काफी लंबे समय से जो Pakistan है वहां पर टेररिस्ट देखने को मिलते हैं। लेकिन अब क्वेश्चन आता है कि क्या Pakistan ने इसके खिलाफ कोई एक्शन लिया है, क्योंकि Pakistan खुद कहता है कि हम टेररिज्म के शिकार हैं, बात सही है, लेकिन उसका शिकार क्यों है, ये भी तो एक बहुत बड़ा कारण है। तो यूएस की स्टेट डिपार्टमेंट ने यह बोला है कि कुछ स्टेप्स लिए गए हैं Pakistan सरकार के द्वारा, कुछ मॉडेस्ट स्टेप लिए गए हैं, जो इंपॉर्टेंट बड़े कदम लेने चाहिए थे वो अभी भी नहीं लिया गया है। मॉडेस्ट स्टेप बोलने का मतलब है कि 2019 में आपको याद होगा भारत के ऊपर जो अटैक हुआ था, टेररिस्ट हमला हुआ था, उसके बाद बालाकोट स्ट्राइक हुआ, उसके बाद कुछ हद तक यहां पर Pakistan ने काम करने की कोशिश की। लेकिन जो एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट मुद्दा यह है कि 2015 में इनके द्वारा एक नेशनल एक्शन प्लान लाया गया था, जिसके अंदर उन्होंने क्लियर कहा था कि हम किसी भी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन को डिस्क्रिमिनेट किए बिना सभी को पूरी तरह से एलिमिनेट करेंगे। लेकिन प्रॉब्लम क्या है ना, कई बार Pakistan ये चीज देखता है कि ये टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन हमारे लिए खतरा है तो उसको हटाने की कोशिश करेगा, लेकिन जो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन भारत के खिलाफ काम करता है उसको वो पनाह दे देते हैं, उसको उसी तरह से ट्रीट नहीं करते हैं। और इसी की वजह से आप देखिए तो जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम Pakistan के साथ यही देखने को मिलता है। और इसीलिए कंक्लूजन में यहां पर यही बोला गया है कि Pakistan की सरकार और मिलिट्री वो भी कई बार इनकंसिस्टेंट होती है। भारत की तरफ से आपने देखा होगा इल्जाम लगाया जाता है कि दोनों के बीच में जो व्यूज हैं वो काफी ज्यादा इनकंसिस्टेंट है। यहां पर अगर सरकार कुछ काम भी करना चाहती है टेररिस्ट के खिलाफ तो यहां पर मिलिट्री रोड़ा बन जाती है, मिलिट्री उसमें काम नहीं करने देती है। Authorities did not take sufficient action to stop certain terrorist group, ये क्लियरली इस पूरे रिपोर्ट के अंदर बताया गया है। तो फाइनली कंक्लूजन क्या निकलता है, देखिए कंक्लूजन यही है, आपको याद होगा जो फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स है उसके अंदर Pakistan ग्रे लिस्ट में कब आया था, 2018 में ये ग्रे लिस्ट में डाल दिया गया था, उसके बाद से ये ग्रे लिस्ट में ही बना हुआ है। जो लास्ट वाला रिपोर्ट था उसके अंदर देखा गया कि 26 चीजों पर काम किया है Pakistan ने आउट ऑफ 27, लेकिन स्टिल, स्टिल उसको भी जो है अभी भी ग्रे लिस्ट में रखा गया है। लेकिन अभी क्या है कि इस तरह की रिपोर्ट जो आई है सामने, साथ ही साथ आपको पता है कि तालिबान ने टेक ओवर किया है अफगानिस्तान के अंदर, उस वो क्लियरली दिख रहा है कि Pakistan सपोर्ट कर रहा है। तो एक बहुत बड़ा प्रश्न आ जाएगा कि क्या अगले बार यहां पर क्या उसको ग्रे लिस्ट से हटा दिया जाएगा या फिर फर्दर इसको ब्लैक लिस्ट में डाला जा सकता है। ये जो रिपोर्ट है वो काफी बड़ा इंपैक्ट डाल सकती है Pakistan के फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के रिपोर्ट में। देखते हैं क्या होता है, लेकिन ये अभी पूरी जो, जो भी रिपोर्ट था इसके अंदर मैंने आपको बता दिया है। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, अभी मैंने यूएस कांग्रेस की बात की तो यूएस कांग्रेस के अंदर अगेन जो लोअर हाउस है उसको हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स कहते हैं, जो अपर हाउस है उसको कहा जाता है सेनेट। तो जैसे हमारे देश के अंदर जो लोकसभा है उसका टर्म होता है पांच साल का, क्या आप बता सकते हो वहां का यूएस कांग्रेस के अंदर जो लोअर हाउस है हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव, इसका कितने ल-, कितने समय का टर्म होता है? इसका जो राइट आंसर है आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग-अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ यूपीएससी या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो सिंपली आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.